खाता बुक क्या आप आपका ऐसा खात है जो हर वक्त आपके साथ है आपकी पॉकेट में ही अब आप मुझे इस महीने का हिसाब SMS या WhatsApp से ही भेज सकते हैं अरे ये तो बहुत अच्छा हुआ खाता बुक के साथ भेजे हर महीने का हिसा SMS या WhatsApp से खाता हुआ खाता बुक राकेश मारिया मुंबई के पूर पुलिस कमिशनर उन्होंने किताब लिखी है इसका नाम है Let Me Say It Now इसमें मारिया ने कई बड़े खुलासे किये हैं उन्होंने 2015 के शीना बोरा मडर से लेकर 2008 के मुंबई आतन की हमले के बारे में कई खुलासे किये हैं उन्होंने किताब में दावा किया है कि पाकिस्तान से दाउद इबराहिम की गैंग को अजमल कसाब को मारने को कहा गया था लेकिन ऐसा हो नहीं पाए मारिया 26-11 हमले की जांश करने वाली मुंबई पुलिस क्राइम ब्रांच के मुखिया थे मारिया ने लिखा है कि रस्टकर 26-11 हमले को हिंदू आतन के रूप में प्रोजेट करना चाहता था इसलिए कसाब के पास एक फरजी आइकार्ड था इस कार्ड पर कसाब का नाम समीर चौधरी था और उसे बैंगलूरू निवासी पताया गया था मारिया ने लिखा यदि सब कुछ प्लान के हिसाब से होता तो कसाब के मौत चौधरी के रूप में होती और मीडिया हमले के लिए हिंदू आतंगवात को दोश दे रहा होता मारिया ने लिखा है कि आतंकी संगठन ने मौंबई हमलावनों के साथ भारतिय पतों वाली फरजी आइडी प्लान की थी आतंकी हमले के बाद कसाब की एक तस्वीर सामने आई थी इसमें उसकी दाई कहलाई पर लाल रंग का कलावा बना हुआ था इस सस्वीर के सामने आने के बारे में मारिया ने लिखा है कि ये केंद्री रेंसियो का काम था मुंबई पुलिसर सिक्योरिटी का ध्यान देते हुए किसी भी बात का खुलासा नहीं करने की पूरी कोशिश की थी मारिया के खुलासे के बाद केंद्रीय मंत्री प्यूज गोयल ने प्रतिक्रिया दी है ओनोड इन खुलासों के समय पर सवाल उठाया साथी कॉंग्रेस के नेतरत वाली यूपिय सरकार पर भी हमला बोला गोयल ने कहा सबसे पहले तो ये कि मारिया ये सब अब क्यों कह रहे हैं उन्हें ये सब पुलिस कंबिशनर रहते ही बता देना चाहिए था सर्विस रूल्स में लिखा होता है कि अगर सीनिर पुलिस अफसरों के पास कोई सूचना होती है तो उन्हें कारवाई करनी चाहिए हिंदु अतंगवाद के जूटे आरोपों के जरिये कॉंग्रेस और यूपिय सरकार ने लोगों को गुमरा करने का गेम प्लान बनाया था देश ने 2014 और 2019 में चुनाओ के परणाम से उन्हें करारा जबाब दिया है आपका मारिया के इंदावों पर क्या सोचना है? हमें कमेंट बॉक्स में लिखका जरूर बताएं बाकी ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तुम्हारे पेज को लाइक करें यूट्यूब पर देख रहे हैं तुम्हारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसके आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं साथ ही हमारा पेज लटक एक नया पेज आया है जिसमें अगर आप कविताओं कहानियों के शौकिन तो उसे फॉलो कर सकते हैं शुक्रिया